hello friends, swagat है आपका Mittal ki rasoi में। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही फूली फूली vrat ke liye kachori. तो हाँ, आपने बिल्कुल भी ठीक सुना है कि vrat में भी जो है हम kachori खा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारी कचौरियाँ जो है कितनी फूली फूली बने हैं। तो आज मैं आपको जो है साबूदाने से kachori बनाना बताऊंगी। तो देखिए, आप देख सकते हैं कि kachori जो है हमने बिल्कुल भी ऑयल सोक नहीं किया है। कि फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए, ये देखिए कितना क्रिस्पी और खस्ता बना है हमारा। दोनों तरफ से आप देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर तोड़ के भी दिखाऊंगी। ये देखिए। तो फ्रेंड्स, आपने आवाज़ सुनी होगी कि कितनी जो है क्रिस्पी हमारी kachori बनी है। तो देखिए, यहाँ पर मैंने जो है आधा कप साबूदाना ले लिया है। आप जो है वो जो खिचड़ी बनाते हैं वही साबूदाना लें। इसको हमें ना तो भिगोने की झंझट है, ना धोने की झंझट है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए, यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसको गैस पे रख दिया है। गैस को ऑन करेंगे और साबूदाने को इसके अंदर डाल के दो मिनट के लिए इसको हल्का सा रोस्ट करना है। ज़्यादा रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अभी घंटों का इंतज़ार ख़त्म हुआ फ्रेंड्स, बिना साबूदाने भिगोए हाँ आज हम जो है ये kachori बनाने वाले हैं। तो देखिए, इसका जो हल्का सा जो है कच्चापन निकल जाएगा, इसका जो है पीसने में थोड़ी आसानी होगी, इसलिए हम इसको हल्का सा रोस्ट करेंगे। इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है हमें। तो फ्रेंड्स, ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को subscribe करना बिल्कुल नहीं भूलें। बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है उसको भी जल्दी से कर दे, ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आज आगे जो है आप कौन सी रेसिपी देखना पसंद करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लगभग जो है मुझे दो मिनट हो चुके हैं। अभी जो है हम गैस को बंद कर लेंगे और साबूदाने को जो है ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो देखिए, यहाँ पर जो करीब दो मिनट हो चुके हैं। अगर फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। लाइक करने से फ्रेंड्स हमें जो है बहुत ही अच्छा मोटिवेशन मिलता है इससे, ताकि हमें पता चलता है कि आपको वीडियो जो है कितना पसंद आया है, और कमेंट भी कर दिया करें। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा साबूदाना पक्के तैयार हो चुका है। अभी मैंने प्लेट में निकाल लिया इसको, इसको ठंडा करने के लिए रखेंगे। अभी फ्रेंड्स फिर से मैंने वही कढ़ाई ले ली है। अभी थोड़ा सा हल्का सा गर्म है ये। यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप जो है सिंग ले ली है। तो अगर आपके पास पहले से रोस्ट की हुई मूंगफली हो तो आप वो ले सकते हैं। मैं, मेरे पास रोस्ट की हुई नहीं थी तो मैं फ़िलहाल अभी से जो है हल्का सा इसको भी रोस्ट कर देंगे। इसमें भी रोस्ट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है फ्रेंड्स। लो फ्लेम पर रोस्ट करने से ये बहुत अच्छे से सिक्के तैयार हो जाती हैं। ये हमें कैसे पता चलेगा कि ये सिक्की है या नहीं? तो देखिए, अभी जो है हमारे देख सकते हैं कि मूंगफली जो है हल्की हल्की सी जो है देखिए तड़कने लगी है। तो आप हाथ से भी जो है इस तरह से मसल के देख सकते हैं, उसका छिलका जो है आसानी से निकल जाता है। तो देखिए, इसको भी मैंने यहाँ पर ठंडा करने के लिए रख दिया है। दोनों को ठंडा कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी मूंगफली जो है हमारी ठंडी हो चुकी है। हल्का सा हम जो हाथ से इस तरह से रगड़ेंगे तो छिलका जो है आसानी से बाहर निकल जाता है। इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए, सारा मूंगफली का छिलका जो है मैंने निकाल लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी जो है ये ज़्यादा नहीं पकी है। इसका देखिए कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है।
तो अभी देखिए साबूदाना भी हमारा ठंडा हो चुका है। तो इसको हम जो है मिक्सी के जार में डालकर अच्छा सा फाइन जो है वो पाउडर बना देंगे। तो देखिए पाउडर जो है हमारा बन चुका है। इसको हम मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे। और देखिए बहुत ही अच्छा पाउडर बन के तैयार हुआ है। अभी जो मूंगफली थी उसका भी हमें पाउडर बनाना है, लेकिन इसका हमें जो है बारीक पाउडर नहीं बनाना है, हल्का सा हम इसको दरदरा रखेंगे। तो देखिए इस तरह का पाउडर जो है हमारा बन चुका है। इसको भी हम उसी के अंदर मिक्स में डाल देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको भी डाल दिया है। अभी देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर दो आलू को छील लिया है। आलू को भी देखिए फ्रेंड्स हमें बिल्कुल भी उबालने की ज़रूरत नहीं है, कच्चे आलू है ये, इसका सिर्फ छिलका हमें निकालना है। तो इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। तो इसको भी जो है मिक्सी के जार में डालकर इसका भी जो है पेस्ट बनाना है हमें। तो देखिए मैंने यहाँ पर मिक्सी के बाउल में डाल दिया है। और अभी देखिए इसके अंदर एक हरी मिर्ची और कुछ थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। तो इसका जो है ढक्कन बंद करके पानी नहीं डालना है बिल्कुल भी, बिना पानी के ही हमें पेस्ट बनाना है, क्योंकि आलू के अंदर जो है पानी होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने बहुत सारा धनिया डाल दिया है, इसको भी पीस लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा हमारा पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। धनिया डालने के बाद ज़्यादा हमें नहीं फेंटना है इसको, थोड़ा कम ही मिक्सी को चलाए। तो देखिए यहाँ पर मैंने खटास के लिए अमचूर पाउडर डाल दिया है। अगर आपके पास में अमचूर पाउडर नहीं है तो नींबू भी डाल सकते हैं। तो हम vrat ke liye बना रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सेंधा नमक डाल दिया है। अगर आप vrat ke liye नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें जो है सादा नमक भी डाल सकते हैं। अभी देखिए फ्रेंड्स सारे बैटर को अच्छे से मिक्स करेंगे। बिल्कुल भी हमें इसमें पानी नहीं डालना है अभी, क्योंकि आलू में जो है बहुत सारा पानी होता है। लेकिन साबूदाना जो है अब हमने भिगोया नहीं था तो ये पानी जो है बहुत सारा सोख करेगा। लेकिन सबसे पहले हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। देखिए एक बार में हमारा आटा जो है ये मिक्स हो चुका है, लेकिन अभी भी हमें जो है थोड़ा ये पानी सोख करता है साबूदाना। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच पानी ले लिया है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और आटे को जो है अच्छे से गूंथते जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं किया है ताकि आपको जो है अच्छे से समझ में आए। तो देखिए थोड़ा पानी मैंने और ले लिया है और इसको अच्छे से मसलेंगे। इसको फ्रेंड्स हमें रेस्ट पर भी रखना है। रेस्ट पर रखने से साबूदाना जो है और पानी सोख करता है। तो ये देखिए पूरा चम्मच का पानी मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और ये जो है साबूदाने के फिर ऊपर डिपेंड करता है कि कितना पानी ये जो अपने अंदर सोख करेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने ढक्कन लगा दिया है और इसको जो है करीब पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। या तब तक हमारा बैटर रेस्ट कर रहा है तब तक देखिए हम vrat ke liye चटनी भी बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने बहुत सारा धनिया, एक हरी, दो हरी मिर्ची और कुछ जो है मूंगफली ले ली है। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। हल्का सा मैंने इसका स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया था। तो देखिए यहाँ पर जो है हमारा पेस्ट बन चुका है, चटनी हमारी तैयार है। देखिए हल्का सा लाइट ग्रीन कलर आया है। पानी डालते समय फ्रेंड्स हमें ध्यान रखना है कि बिल्कुल भी गर्म पानी ना डालें, इसमें जो है ठंडा पानी डालें। ठंडा पानी डालने से चटनी का कलर जो है ऐसा ही रहता है। तो देखिए चटनी हमारी तैयार हो चुकी है। तो अभी हम बैटर देख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स बैटर मुझे हल्का सा जो है सख्त लग रहा था। हमें जो है सख्त बैटर नहीं, थोड़ा सा ढीला बैटर चाहिए।
क्योंकि kachori को फ्राई करते समय kachori हमारी जो है तेल में फटनी नहीं चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक चम्मच पानी और डाल दिया है। ये आप देख सकते हैं पूरा पानी मैंने इसके अंदर यूज़ कर दिया है। तो देखिए हमारा बैटर जो है बनके तैयार हो चुका है। छोटे छोटे लोई उठा करके इस तरह से दोनों अंगुली और हाथ अंगूठे के बीच में रख के तो देखिए आप इस तरह से टिकिया का शेप दे दें। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको एक दो और बना के बता देती हूँ। हल्का सा ये हमें बैटर उठाना है और इस तरह से टिकिया का शेप दे देना है। तो चलिए फ्रेंड्स हम तेल की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है और जितनी बार में एक बार में जितनी टिकिया आपकी इसके अंदर आ सके उतनी आप डाल दीजिए। तो देखिए यहाँ अंदर डालते ही जो है हमारी kachori बहुत ही अच्छी तरह से फूल के तैयार होगी। तो फ्रेंड्स ये kachori खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी, बहुत ही अच्छी। आप एक बार बना के ज़रूर देखिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको जो है ये kachori कैसी लगी। सच बता रही हूँ, इसके सामने सारी कचौरियाँ फैले। तो देखिए आप देख सकते हैं अभी जो हमें एक मिनट हुआ है, एक मिनट में देखिए kachori हमारी जो है कितनी फूली फूली बनी है। और आप तुरंत डालते ही जो है चम्मच नहीं डाले फ्रेंड, एक मिनट रुकने के बाद ही जो है आप चम्मच से इसको उलट पुलट कर सकते हैं। अगर तुरंत चम्मच डालेंगे तो kachori जो है हमारी फट सकती है। तो देखिए यहाँ सब करीब जो है सात से आठ मिनट हो चुके हैं। kachori का आप कलर देख सकते हैं कितना अच्छा सुनहरा कलर आया है। अभी हमें जो इससे बाहर निकालेंगे। लो फ्लेम पर फ्रेंड्स इसको जो है अच्छे से पकने दे, हाई बिल्कुल भी नहीं करें, नहीं, नहीं तो हमारी कचौरियाँ जो है बाहर से जल जाएगी और अंदर से जो है कच्ची रह जाएगी। तो देखिए कचौरियाँ हमारी बनके तैयार हो चुकी हैं। तो देखिए फ्रेंड चटनी के साथ में गर्मा गर्म कचौरियाँ खाने के लिए तैयार हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैं आपको दिखा देती हूँ कि देखिए ये देखिए कितना क्रिस्पी और खस्ता बना है हमारा। दोनों तरफ से आप देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर तोड़ के भी दिखाऊंगी। ये देखिए बाहर से क्रिस्पी और अंदर से जो है सॉफ्ट, बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुए हैं। मैं आपको यहाँ पर दूसरा भी तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए बहुत ही अच्छे और अच्छे बन के तैयार हुए हैं हमारे। फ्रेंड्स अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe ज़रूर करें, लाइक ज़रूर कर दिया करें। तो चलिए मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ में।